हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रेखा सिंह, स्वागत करती हूं आपका आपके अपने YouTube channel K R studies hub पर। Sixty fourth B P S C interview और sixty fifth B P S C mains के लिए गाइज एक IMPORTANT topic को आज मैं डिस्कस करूंगी, why Bihar is a backward state, right. बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ से इंटरव्यू में जो अक्सर पूछे जाते हैं, चाहे आप BIHAR से बिलोंग करते हैं या किसी बाहर के स्टेट से, तो आपसे ज़रूर पूछा जाएगा कि BIHAR पिछड़ा राज्य क्यों है, क्या प्रमुख कारण है इसके पिछड़ेपन के पीछे। तो आपको सटीक कारण पता होने चाहिए। कुछ हम मॉक्स ले रहे हैं तो उसमें देख रहे हैं कि कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा अनावश्यक कारण बता रहे हैं कि यहाँ पे गरीबी है। गरीबी क्यों है आप ये बताइए, फाइन। backwardness के रियल कॉज क्या है पिछड़ेपन का BIHAR का, वो आपको बताना है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे ये एक नहीं है वो नहीं है, किसकी वजह से बैकवर्ड हुआ, क्या प्रमुख हिस्टोरिकल कारण थे, ठीक है, political कारण थे, क्या ऐसे कारण थे जिनकी वजह से BIHAR पिछड़ गया। तो उसकी उसको हम आज देखेंगे डिटेल में, क्योंकि कैंडिडेट्स को अभी भी डाउट है। आप IMPORTANT क्वेश्चंस देख लीजिए कि क्या क्या पूछा जा सकता है। मेंस में भी ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं गाइस आपके जीएस पेपर्स में। तो what are the main causes of the backwardness of Bihar, Bihar के पिछड़ेपन के प्रमुख कारण क्या है, and what are the solutions to them, उनके लिए क्या सॉल्यूशंस हैं, ये सब देखेंगे हम आगे स्लाइड्स में। Fine. Why Bihar is a backward state, Bihar पिछड़ा हुआ राज्य क्यों है, what are the reasons, इसके पीछे क्या प्रमुख कारण है। अकॉर्डिंग टू you, आपके अनुसार, what are the main reasons for the backwardness of Bihar, how did Bihar become the loser state of India, कैसे BIHAR लूजर स्टेट बना भारत का, ठीक है, बीमारू स्टेट कैसे बना। Why Bihar is one among the poorest state of India, poorest state of India में से वो एक है, क्यों है ऐसा। Why Bihar is agriculturally backward. तो these are few questions. इस तरह से कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे BIHAR के पिछड़ेपन से रिलेटेड, तो आपको सटीक कारण पता होने चाहिए। ऑल्दो ये टॉपिक मैं अनअकैडमी पे पढ़ा चुकी हूँ अपने sixty fourth B P S C interview guidance programme में, जिन कैंडिडेट्स ने वहाँ मेरी क्लास अटेंड की थी उनको ये सब पता होगा, बट जिन्होंने नहीं की थी, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैडम जो आप अनअकैडमी पे पढ़ा रहे हो वो यहाँ पे भी पढ़ा दीजिए, तो इसीलिए मैं ये आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। देखिए major फैक्टर्स क्या है, जब भी आपसे पूछा जाएगा तो आपको बताने हैं that major factors behind the backwardness of Bihar, Bihar के पिछड़ेपन के पीछे प्रमुख कारण है। सबसे पहला जो कारण है वो है unequal land distribution, lack of investment in agriculture. Fine, इनको एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे हम आगे। फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी, उसके बाद lack of funds provided by the centre, geographical disadvantage है BIHAR स्टेट को, ये सबको हम डिटेल में देखते हैं आगे। State ridden with caste politics, high population rate, Low literacy rate. Fine guys, तो ये प्रमुख छह कारण हैं जिनकी वजह से BIHAR पिछड़े राज्य में गिना जाता है और ये बैकवर्ड हो गया ये राज्य, ठीक है। फ्रेटिकलाइजेशन की पॉलिसी इसमें से प्रमुख कारण रही। उसके बाद अनइक्वल लैंड डिस्ट्रीब्यूशन भी एक major रीजन है। उसके अलावा सत्तर साल से ये जो आपका कास्ट पॉलिटिक्स वहाँ चल रही थी उसके अकॉर्डिंग भी BIHAR काफी पिछड़ गया क्योंकि डेवलपमेंटल पॉलिटिक्स हो नहीं पाई, ठीक है। इसको चलिए आगे एक एक करके डिटेल में हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले गाइस मैं बात करूंगी अनइक्वल लैंड डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए आपको और मुझे सबको पता है कि आज़ादी से पहले जब अंग्रेज भारत में थे, ठीक है, उस समय पर परमानेंट सेटलमेंट एक्ट लाया गया था सेवनटीन नाइंटी थ्री में, ठीक है। जमींदारी सिस्टम भी जिसे कहते थे, एक महलवारी था और रैयतवारी सिस्टम भी था, पर जमींदारी की बात करेंगे क्योंकि BIHAR, उड़ीसा, ये जो बंगाल वाला रीजन था, यहाँ पे आपका जमींदारी सिस्टम लगाया गया था। Introduced by the Lord Cornwallis. Zamindari system U P, Bihar, Bengal, Orissa में लगाया गया था। फाइन। देखिए गाइस होता क्या था जमींदारी सिस्टम के अंदर, एक बार ध्यान से समझ लीजिए ताकि अब जब आपसे पूछा जाए ये क्या है अनइक्वल लैंड डिस्ट्रीब्यूशन और इसकी वजह से BIHAR क्यों पिछड़ गया है, तो आपको उसे जस्टिफाई भी कर सको और समझा सको बोर्ड मेंबर्स को। सो अंडर जमींदारी system zamindars were recognised as owners of the land. देखिए जमींदारी सिस्टम के अंदर क्या होता था, जो जमींदार्स होते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनको ओनर बना दिया लैंड का, वो पीजेंट से रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, जो भी वो उगाते थे अपने खेतों में उनसे टैक्स लिया करते थे और टैक्स का कुछ पार्ट अपने पास रखते थे, बाकी ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे देते थे। देखिए गाइस उस समय जो एग्रीकल्चर था उसकी स्थिति बहुत खराब थी, आ, कहीं फ्लड्स आ जाया करते थे, कहीं ड्रॉट्स पड़ जाया करता था, अकाल आ जाया करता था, जिससे जो एग्रीकल्चर आउटपुट था ना वो लो था, ज्यादा उत्पादन नहीं होता था, ठीक है। एग्रीकल्चर आउटपुट लो होने की वजह से जो रेवेन्यू था वो भी लो था, पीजेंट्स ज्यादा पैसा ज्यादा टैक्स जमींदारों को नहीं दे पाते थे, ठीक है। समटाइम्स वो बिल्कुल कुछ नहीं दे पाते थे क्योंकि उनकी जमीन में कुछ हो ही नहीं पाता था। अब यहाँ पे ब्रिटिश सरकार को नुकसान होने लगा तो ब्रिटिश सरकार ने टैक्स को फिक्स कर दिया कि इतना टैक्स हम लेंगे ही लेंगे, चाहे आपके खेत में कुछ उगे या ना उगे। तो जमींदारों का यहाँ पे एक्सटॉर्शन, एट्रोसिटीज जो थी वो बढ़ गई, उनका जो अत्याचार था, उनका जो शोषण था किसानों के ऊपर वो बढ़ गया, क्योंकि अब उनको हैंड मिल गया ऊपर से, अपर हैंड ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कह दिया टैक्स फिक्स कर दिया, तो जमींदारों ने जबरदस्ती करना शुरू कर दिया पीजेंट्स के साथ, ठीक है। इससे क्या हुआ कि पीजेंट्स की जमीन भी छिनना शुरू हो गई जब वो टैक्स नहीं दे पाते थे, अनेबल टू पे, जब वो टैक्स नहीं पे कर पाते थे तो उनकी जो ज़मीन हुआ करती थी उसको ज़मींदार छीन लिया करते थे। तो यहाँ से देखिए कास्ट और क्लास का जो कॉन्फ्लिक्ट था वो शुरू हो गया आपका। फाइन। देखिए इसी इसी को एक प्रमुख कारण कहा जाता है, जमींदारी सिस्टम को ही नक्सल मूवमेंट का एक प्रमुख कारण कहा जाता है। आपका जो ये नक्सलिज्म स्टार्ट हुआ, आपका ये नक्सल मूवमेंट जो स्टार्ट हुआ, इस इसका भी जो प्रमुख कारण है ये भी रिलेटेड है जमींदारी सिस्टम से ही। फाइन। देखिए गाइज, जो अदर सिस्टम्स थे जैसे आपका रैयतवारी सिस्टम था, उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। ये आपका बॉम्बे, समवेयर अराउंड बॉम्बे, मद्रास वगैरह में इसको लागू किया गया था। देखिए इसमें पीजेंट्स जो इसमें क्या था, जो एग्रीकल्चर आउटपुट होता था उसी के अकॉर्डिंग टैक्स लिया जाता था कि जितना खेती में हो रहा है उत्पादन उसी के अकॉर्डिंग टैक्स लिया जाता था, प्रोपोर्शनल रहता था। यहाँ पे टैक्स को फिक्स नहीं किया गया था, नो टैक्स फिक्स्ड, ठीक है, कोई टैक्स फिक्स नहीं कर किया गया था। तो यहाँ पे जो किसान थे जितना उगाते थे उसके अकॉर्डिंग आप उसके अकॉर्डिंग टैक्स दे दिया करते थे। तो यहाँ पे उतना ज्यादा फार्मर्स के ऊपर, पीजेंट्स के ऊपर अत्याचार नहीं हुए। फाइन। बट जमींदारी सिस्टम में अत्याचार बहुत हुए। नाइनटीन फोर्टी सेवन में आज़ादी होते ही जमींदारी सिस्टम को अबॉलिश कर दिया गया, ठीक है। बट देखिए इसके जो नेगेटिव इम्पैक्ट थे वो आज भी हमें देखने को मिलते हैं और कई वर्षों तक बने रहे। यूपी, BIHAR, आपका बंगाल, उड़ीसा जैसे क्षेत्रों में क्या इसके प्रमुख कारण रहे? देखिए इसकी वजह से अब लोगों में, जो किसान थे उनमें रोष आ गया था, ठीक है, वो दुखी थे जमींदारों के अत्याचार से। और देखिए आज़ादी के बाद भी जो लैंड था उसका प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया गया। यूपी, BIHAR ये जो एरिया थे, ये जो रीजन थे, सदर्न रीजन में लैंड को अच्छे से डिवाइड कर दिया गया था, ठीक है। बट यूपी BIHAR वाला जो रीजन था वहां पे लैंड का प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया गया। जो लैंड रिफॉर्म्स की जो पॉलिसीज लाई गई थी भूमि सुधार वगैरह के लिए, लैंड रिफॉर्म की जो पॉलिसीज आई थी वो यहाँ पे करप्शन होने की वजह से, ठीक है, और डिफरेंट major फैक्टर्स की वजह से प्रॉपर इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई, जिसकी वजह से क्राइम रेट यहाँ बढ़ गया, लिटरेसी का अभाव हो गया, मॉर्टेलिटी रेट बढ़ गई, एग्रीकल्चर यील्ड्स कम हो गए। देखिए गाइस, आप और मैं, हम सब जानते हैं कि इंडियंस अपने जो फील्ड्स हैं, जो अपने खेत हैं, उनसे बहुत कनेक्टेड फील करते हैं। दो हज़ार तीन, दो हज़ार दो और तीन का ही मैं आपको डाटा बताती हूँ। तैंतीस प्रतिशत जो हाउस होल्ड्स थे BIHAR में, उनके पास आ, कोई लैंड नहीं थी, no land, they have no land, ठीक है। इस तरह से वहां पे अनइक्वालिटी थी, असमानता थी, ठीक है। पंद्रह प्रतिशत जो हाउस होल्ड थे, जो घर थे, उनके पास चार सौ metre square of land था। This means that those who work on land, इसका मतलब ये था कि जो लोग खेतों में काम कर रहे थे उनके पास पैसा ही नहीं था खेतों में इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि वो ऑलरेडी गरीब है, या तो वो लैंडलेस है, उनके पास जमीन ही नहीं है, जमीन है तो बहुत छोटे छोटे टुकड़े हैं, one hectare two hectare of land, ठीक है। तो वो ना तो मशीन्स खरीद सकते हैं, ट्रैक्टर्स, थ्रेशर्स अपने खेतों में काम कराने के लिए, ठीक है, और ना उनके पास पैसा है, वो बहुत पेटी फार्मर्स हैं, पुअर फार्मर्स हैं, मार्जिनल फार्मर्स हैं, राइट। तो एक ये प्रमुख कारण है। उसके अलावा देखिए गाइज, जो आपका एग्रीकल्चर है उसमें कोई प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी BIHAR, यूपी जैसे जो स्टेट्स थे इनमें कभी देखने को ज़्यादा मिला नहीं, ठीक है। इतनी सारी नदियां होने के बावजूद BIHAR में जो लैंड इरिगेटेड है वो सिर्फ पचास प्रतिशत है। जो लोग अपनी खेती को सिंचाई कर पाते हैं वो पचास प्रतिशत ही किसान हैं जो सिंचाई कर पाते हैं, ठीक है। जबकि पंजाब की मैं बात करूं तो पंजाब में ये रेशियो नब्बे प्रतिशत है, नब्बे प्रतिशत किसान सिंचाई कर पाते हैं अपने खेतों की। गुजरात की अगर मैं बात करूं तो सत्तासी प्रतिशत जो किसान है वो सिंचाई कर पाते हैं। बट BIHAR में इतनी नदियां होने के बाद भी चैनलाइजेशन ना होने के वजह से पचास प्रतिशत किसानों के पास ही आपका सिंचाई की व्यवस्था है, ठीक है। उन उन्नीस सौ अस्सी में किसानों ने ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल करना शुरू किया यूपी BIHAR जैसे राज्यों में, मतलब जो आपका ग्राउंड वाटर है, जमीन से जो निकाला गया पानी है, जो पंप वगैरह की मदद से निकाला जाता है, तो वो उन्होंने निकालना शुरू किया। बट उस समय पे इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिसिटी की जो सप्लाई थी वो बहुत इनकंसिस्टेंट थी, सप्लाई प्रॉपर नहीं आती थी, ठीक है। और जो प्राइस ऑफ डीजल था वो भी अफोर्ड नहीं कर पाते थे किसान, तो फिर ये भी इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो देखिए अनइक्वल लैंड, आज भी बहुत सारे ऐसे जमींदार टाइप के लोग हैं जिनके पास बहुत सारा लैंड है, हेक्टेयर्स ऑफ लैंड है, पर वो वहां नहीं रहते, उनमें काम नहीं करते, बड़े शर्म है, वो लोग चले जाते हैं, वहां रहते हैं, ठीक है। तो उस लैंड को प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट करने की जरूरत थी। जो लैंड रिफॉर्म्स की जो पॉलिसीज लाई गई थी उन्हें अच्छे से इंप्लीमेंट यूपी BIHAR जैसे स्टेट्स में नहीं किया गया, जिसका कारण आज तक वहां के जो लोग हैं वो भुगत रहे हैं। जो लैंडलेस हो गए, जिनके पास जमीन ही नहीं बची, जमींदारों ने जिनकी जमीन हड़प ली थी इस जमींदारी सिस्टम के तहत, उनको या तो आ, आज के समय में एम्प्लॉयमेंट के लिए, रोजगार के लिए माइग्रेट करना पड़ता है, ठीक है, बाहर जाके अपने लिए नौकरी तलाश करनी पड़ती है, रोजगार की तलाश करनी पड़ती है। फाइन। देखिए गाइस, जो एग्रीकल्चर सेक्टर है यूपी BIHAR में बहुत IMPORTANT है। BIHAR में मेनली जो अस्सी प्रतिशत लोग हैं वो इसी पर डिपेंडेंट है, हैवी डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर। और एक तो फर्टाइल लैंड भी है क्योंकि गंगा ट्रैक्ट में ये पूरा रीजन आता है, ठीक है, तो फर्टाइल भी है, इसीलिए यहाँ पे लैंड का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिली है और इसका हिस्टोरिकल ये ग्राउंड है, ये आपको पता होना चाहिए, राइट।
उसके बाद बारी आती है आपकी फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी। फाइन, देखिए इसको नाइनटीन फिफ्टी थ्री में लागू किया गया था और समवेयर अराउंड नाइनटीन नाइंटी वन में इसको बंद कर दिया गया था। देखिए गाइस ये क्या है, इंडिया गवर्नमेंट इसको लेकर आई थी फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी को। देखिए BIHAR के पास पहले मिनरल्स थे, हम सभी जानते हैं, मगध एम्पायर वहाँ था, ठीक है, इतने सारे जो एंशिएंट और मेडाइवल इंडिया के जो रूलर्स थे उन्होंने वहाँ पे रूल किया, क्योंकि BIHAR बहुत रिच रीजन था, मिनरल्स यहाँ पे बहुत थे। BIHAR के पास मिनरल वेल्थ एडवांटेज था। आपका जो झारखंड है वो तो दो हज़ार में डिवाइड हुआ है BIHAR से, ठीक है, जो सारा मिनरल रिच एरिया और इंडस्ट्रीज वगैरह को उसने डिवाइड कर लिया। बट BIHAR के पास पहले सारी वेल्थ थी, सारे एडवांटेजेस थे, बट सब कुछ होने के बाद भी BIHAR इसका कभी फायदा नहीं उठा पाया। तो आपको ये प्रमुख कारण बताना चाहिए, ठीक है। देखिए फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी क्या थी guys? Freight equalisation policy was adopted by the government of India to facilitate the equal growth of industries all over the country. पहले क्या होता था देखिए, जहां गाइज ये आपका भारत है समझिए, तो जैसे BIHAR में आपका मिनरल्स हैं, बंगाल में मिनरल्स हैं, उड़ीसा में मिनरल्स हैं, ठीक है, तो जहां जहां मिनरल्स होते थे और तो वहीं पे फैक्ट्री लगती थी, फाइन, क्योंकि जो इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह थे वो नहीं चाहते थे कि उन्हें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट देना पड़े। अब मिनरल्स यहाँ पर हैं, BIHAR में हैं, और फैक्ट्री लगा ली यहाँ पे गुजरात में, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक लाने का जो खर्चा है, रॉ मटेरियल यहाँ से कोयला निकाला और ठीक है हंड्रेड रुपीज का था, ठीक है, मैं फॉर एग्जाम्पल गाइज मैं बस आपको समझाने के लिए बता रही हूँ, कोल यहाँ से निकाला सौ रुपए का था और उसे ट्रांसपोर्ट करके यहाँ तक लाए, गुजरात में इंडस्ट्री है, गुजरात में फैक्ट्री है, वहां तो कुछ है नहीं, यहाँ तक लाए वो, तो इसका कॉस्ट हो गया डेढ़ सौ रुपये। तो अब जो ये इंडस्ट्रियलिस्ट थे ये तो ऐसा नहीं चाहते थे, तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना यहीं पे फैक्ट्री लगा ली जाए BIHAR में। तो पहले क्या हो रहा था कि जो मिनरल रिच एरिया थे वहीं पे फैक्ट्रीज लगाई जाती थी, बट जो सरकार थी, भारत की सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, उसने क्या किया नाइनटीन फिफ्टी थ्री में फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी वो लेकर आई। उसने कहा कि जहां आपको फैक्ट्री लगानी है वहां लगाइए, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है इसको हम देंगे, जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है उसको सेंट्रल गवर्नमेंट उठाएगी, सब्सिडाइज कर देगी उसको, ठीक है। आप यहाँ से कोल लाइए, गुजरात में फैक्ट्री लगानी है, कर्नाटका में लगानी है, तमिलनाडु में लगानी है, यहाँ लगाइए, आपको हंड्रेड रुपीज का ही वो कोल पड़ेगा। ये थी आपकी freight equalisation policy. This mean the factory could be set up anywhere. इसका मतलब ये था कि फैक्ट्री को कहीं भी सेटअप कर लो in all over India and the transportation of minerals would be subsidise. और जो ट्रांसपोर्टेशन होगा मिनरल्स का, खनिज पदार्थों का, वो सब्सिडाइज कर दिया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। This policy was nineteen fifty two में से इंट्रोड्यूस किया गया और ये रही नाइनटीन नाइंटी थ्री तक, और दो हज़ार में हो गया झारखंड डिवाइड। तो जो मिनरल्स थे BIHAR के पास उसका फायदा तो BIHAR को कभी मिल ही नहीं पाया, आपको यहाँ पे साफ दिख रहा है। तो ये एक प्रमुख कारण है गाइस, जब भी आपसे BIHAR के backwardness का कारण पूछा जाए तो फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी को आप जरूर गिनाइएगा। Fine. Indian government freight equalisation policy removed, इसने BIHAR का जो मिनरल वेल्थ एडवांटेज था उसको रिमूव कर दिया, क्योंकि अब BIHAR को कोई एडवांटेज नहीं मिल रहा था, BIHAR में कोई फैक्ट्री लगाना नहीं चाहता था। क्योंकि देखिए BIHAR में क्यों फैक्ट्री नहीं लगाना चाहता था, तो क्योंकि BIHAR एक लैंडलॉक्ड स्टेट था, इसकी सीमा समुद्र से नहीं लग रही थी, तो उन्होंने सोचा क्यों ना समुद्र वाले जो स्टेट हैं जो समुद्र से लगे हुए हैं वहां पे यहाँ से लाएं इसका सामान, रॉ मटेरियल यहाँ से लाएं और यहाँ पे फैक्ट्री लगाएं और आराम से इसे बाहर की जो कंट्रीज हैं वहां पे एक्सपोर्ट कर दें। तो यहाँ पे डबल फायदा मिला फैक्ट्रीज वालों को, बट जो जिसके पास मिनरल्स थे, जिसके पास खनिज संसाधन थे BIHAR जैसे स्टेट्स के पास, उन्हें कोई फायदा नहीं मिला। This policy hurt the Bihar industrial policy. Bihar की जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी, औद्योगिक जो पॉलिसी थी, उस, उस, उसको हर्ट किया इसने। This the lack of industrial sector puts a lot of pressure. देखिए जो इंडस्ट्रियल सेक्टर यहाँ पे लग नहीं पाए, इतना खनिज संसाधन होने के बाद भी इंडस्ट्रीज यहाँ पे एक भी नहीं आई, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा नहीं था BIHAR का, लैंडलॉक्ड स्टेट था, ज्योग्राफिक लोकेशन उतना अच्छा नहीं था, तो इंडस्ट्रियल सेक्टर लग नहीं पाए, जिससे क्या हुआ, जो ज्यादा प्रेशर था वो किस पे पड़ने लगा, एग्रीकल्चर सेक्टर पे यूपी BIHAR में। By which people start migrating to other state, जिसकी वजह से पीपल्स ने अब बाहर माइग्रेट करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पे खनिज संसाधन तो है बट एक भी फैक्ट्री नहीं है, जहाँ पे फैक्ट्री है मुंबई, दिल्ली, अब यहाँ पे लोग BIHAR से निकल निकल के जाने लगे। माइग्रेशन का भी एक कारण ये प्रमुख है, ठीक है। तो आपको फ्रेट इक्वलाइजेशन के बारे में गाइस अच्छे से पता होना चाहिए। देखिए फ्रेट इक्वलाइजेशन को माल ढुलाई समकारी नीति भी कहते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। नीति जिसने बिहारियों को प्रवासी मजदूर बनने पर विवश कर दिया, BIHAR की अर्थव्यवस्था को बर्बाद कर दिया, ये प्रमुख कारण। जब भी आपसे backwardness के बारे में पूछा जाए इसकी बहुत चर्चा होती है, बट जो कैंडिडेट्स मेरी क्लास पढ़े हैं अनअकैडमी पे उनको इसके बारे में नॉलेज है, बट जो यहाँ पे मेरे जो व्यूअर्स हैं ना यूट्यूब पे उनको इसके बारे में नॉलेज नहीं है, इसीलिए मैं इसको यहाँ पे टीच कर रही हूँ गाइस, ध्यान से समझ लीजिए। तो I think कि आप समझ गए होंगे। फाइन। देखिए गाइस नाइनटीन सेवेंटी वन से दो हज़ार एक की अगर बात करूं तो पूरे जो भारत था उसमें एग्रीकल्चर में काम करने वाले लोगों की जो संख्या थी वो घट रही थी, बट वहीं BIHAR की बात करूं तो ये जो संख्या थी वो बढ़ रही थी, क्योंकि जो खनिज संसाधन थे उनका तो कोई फायदा BIHAR को ज्यादा। देखिए raw materials from mines, mine से जो रॉ मटेरियल निकल रहा था उसकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट सरकार दे रही थी। यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, सरकार ने कहा कि कहीं भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स लगाइए, हम उठाएंगे कॉस्ट जो आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आएगी, और फिर उसके बाद इसे मार्केट में बेच दीजिए। तो इस तरह से ये आपकी माल ढुलाई समकारी नीति थी, जिसे फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी भी कहते थे। इसी की वजह से देखिए ज्यादा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं हो पाया।
Lack of industrial development का कारण, प्रमुख कारण यही है इन BIHAR. तो आप इसको जरूर मेंशन कीजिएगा जब भी पूछा जाए मेंस में या आपका इंटरव्यू में, lack of industrial development in Bihar. I think आपको क्लियर हो गया है गाइस, कोई मुझे लगता नहीं है कि आपको डाउट रहा होगा। कोई डाउट रहे ना तो गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बता सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूँ। उसके बाद जो थर्ड फैक्टर है वो है आपकी कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स। ये भी बहुत बेहद IMPORTANT पॉइंट है। कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स ने जो सत्तर साल तक अभी तक जो रूल होता आ रहा है BIHAR में, वो देखिए कास्ट ओरिएंटेड रहे। Bihar is famous for caste politics, इसको भी मेंशन आप करेंगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है। ये भी एक one of the major cause है BIHAR के backwardness की। मोर कास्ट पॉलिटिक्स, यहाँ पे कास्ट पॉलिटिक्स ज्यादा हुई और डेवलपमेंट की जो पॉलिटिक्स थी वो कम हुई। फाइन, विकास की जो राजनीति थी वो कम हुई, जातिवाद की जो राजनीति थी वो ज्यादा हुई। पोस्ट इंडिपेंडेंस की अगर बात करें, आजादी के बाद की बात करें, तो जो हाई कास्ट एलाइट्स थे, जो हाई कास्ट के जो लोग थे, उनके पास देखिए पावर थी, इकोनॉमिक पावर थी, political पावर थी। तो पर इन्होंने क्या किया, जो लोअर कास्ट के पीपल थे उनको निगलेक्ट करना शुरू किया। तो उन्नीस सौ सत्तर की उन्नीस सौ सत्तर के बाद की अगर मैं बात करूं तो नई जो पार्टीज थी वो पावर में आई, उभर कर आई, जिनके लीडर लोअर कास्ट से बिलोंग करते थे। But that political mobilisation, but ये जो political मोबिलाइजेशन हुआ, इसने भी जो इकोनॉमिक कंडीशन थी BIHAR की वो ज़्यादा इसने नहीं सुधारी। क्योंकि देखिए नाइनटीन नाइंटी वन में जब लोग एल पी जी मॉडल को इम्प्लीमेंट कर रहे थे डिफरेंट स्टेट्स, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण और आपका उदारीकरण, ठीक है, और निजीकरण जब लगाया जा रहा था डिफरेंट स्टेट्स के द्वारा, एल पी जी मॉडल को अडेप्ट किया जा रहा था, बट BIHAR उस समय भी कास्ट पॉलिटिक्स में ही अटका हुआ था। Fine, state Bihar suffered political instability for decades. दशकों तक political इंस्टेबिलिटी हमें यहाँ पे देखने को मिली है। From nineteen sixty one to nineteen ninety one की अगर मैं बात करूँ तो BIHAR ने बीस गवर्नमेंट्स देखी, जिसमें से किसी ने अपना टर्म कंप्लीट नहीं किया। It means government were busy, इसका मतलब ये था कि गवर्नमेंट्स अपनी कुर्सियां बचाने में लगी हुई थी, कोएलिशंस बनाने में लगी हुई थी, डेवलपमेंट से उन्हें कोई लेना देना नहीं था, rather to bring reforms. Fine, इसकी वजह से भी, जो BIHAR है उसने काफी सफर किया फ्रॉम नाइनटीन, ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ। उसके अलावा आप मेंशन भी कर सकते हो कि अभी जो कंडीशन है वो काफ़ी अच्छी हो चुकी है BIHAR की। सिर्फ आपको ऐसा नहीं है कि बुराई ही करनी है गाइस, तो आप बता सकते हो कि इन राज्यों में सब कुछ नेगेटिव ही नहीं है, अच्छा भी है। इकोनॉमिक ग्रोथ में काफ़ी इंप्रूवमेंट आई। कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स का पॉइंट बताने के बाद आप बता सकते हो कि जो इकोनॉमिक इंप्रूवमेंट है अब काफ़ी तेजी से हुआ है।
ठीक है, जो आपके नीतीश कुमार जी हैं उन्होंने BIHAR के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी काम करवाया है। जहां नाइनटीन नाइंटी थ्री की अगर मैं बात करूं से नाइनटीन नाइंटी फोर से दो हज़ार पाँच दो हज़ार छह में BIHAR का जो ग्रोथ रेट होता था वो चार पॉइंट आठ परसेंट होता था समवेयर अराउंड। वहीं दो हज़ार पाँच और छह से इनके आ जाने के बाद दो हज़ार ग्यारह बारह तक का मैं बता रही हूँ, ग्रोथ रेट आपका तेरह पॉइंट पाँच प्रतिशत पहुंच गया। ठीक है, तो BIHAR में सिग्निफिकेंटली जो पॉवर्टी है वो रिड्यूस हुई है लास्ट फ्यू इयर्स में। प्रोग्रेस भी हर क्षेत्र में देखा जा रहा है, चाहे वो इन्वेस्टमेंट इन इलेक्ट्रिसिटी हो, clean drinking water, road connectivity, toilet facilities, higher technical education, सात निश्चय प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने की बात हो, तो अब काम अच्छा हो रहा है। बट जो कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स थी फ्रॉम लास्ट मैनी डिकेड्स, उसने काफी नुकसान पहुंचाया है BIHAR को, और ये एक प्रमुख कारण भी है उसके backwardness का।
उसके बाद लैक ऑफ फंड्स, ये पॉइंट भी आप गिना सकते हो, IMPORTANT है गाइस। देखिए लैक ऑफ फंड्स का भी प्रॉब्लम BIHAR में हमेशा से रहा है।
अगर मैं बात करूं नाइनटीन फिफ्टी वन से दो हज़ार बारह के बीच की, तो आपका यू पी हो गया, BIHAR हो गया, ये जो स्टेट्स थे इनको लोएस्ट डेवलपमेंट फंड दिया गया। देखिए विकास के लिए फंड दिए जाते हैं कुछ केंद्र सरकार के द्वारा, तो U P Bihar receive the lowest developmental funds. वहीं आपका जो गुजरात है, आपका हरियाणा है, आपका महाराष्ट्र है, ठीक है, इनको डबल फंड्स दिए गए डेवलपमेंटल एक्टिविटीज के लिए। देखिए ऐसा नहीं है कि इनको कम दिया गया, इनको कम इसलिए दिया गया कि यहाँ पे जो राजनीति थी वो कास्ट पॉलिटिक्स की हो रही थी, यहाँ के जो नेता थे वो ध्यान नहीं देते थे, डिमांड नहीं करते थे, और जो पैसा मिल भी जाता था तो उसको प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर नहीं पाते थे विकास के लिए। तो इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट भी निग्लेक्ट करती रही, और जो स्टेट्स डेवलप कर रहे थे, जो अच्छा प्रोग्रेस कर रहे थे, तो उनको ज़्यादा फंड्स दिए जा रहे थे ताकि वो ज़्यादा डेवलप कर सकें। तो देखिए लैक ऑफ फंड्स की वजह से क्या हुआ कि जो स्टेट्स था, ये BIHAR जो था, इसमें इन्वेस्टमेंट में कम, एजुकेशन में, शिक्षा में कम इन्वेस्टमेंट कर पाया, हेल्थ में, स्वास्थ्य में, एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्रियल सेक्टर में, यहाँ सब बहुत कम निवेश हो पाया। ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट में बहुत ज़्यादा अनस्टेबिलिटी रहती थी BIHAR में, क्योंकि लगे रहते थे अपना कास्ट पॉलिटिक्स में। और लैक ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव will भी कहा जाएगा, लैक ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव will की वजह से जो स्टेट के टैक्सेस थे उनको भी प्रॉपर कलेक्ट नहीं कर पाती थी जो BIHAR गवर्नमेंट थी। वीक एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी, आप ये भी बता सकते हो। अब अच्छा प्रोग्रेस हो रहा है, बट पहले ऐसा नहीं था। पहले जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी थी वो भी काफ़ी वीक थी, जिसकी वजह से प्रॉपर कलेक्शन नहीं हो पाता था टैक्सेस का।
फाइन, तो लैक ऑफ फंड्स भी आप। उसके बाद जो पांचवा पॉइंट है वो है ज्योग्राफिकल डिसएडवांटेज। इसमें आप बता सकते हो कि सर BIHAR लैंडलॉक्ड स्टेट है, इसमें lack of internal geographic location advantage है। देखिए जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है BIHAR यहाँ पे है आपका, तो समुद्र से इसकी सीमा लग नहीं रही है, ग्लोबल एसेस इसका है नहीं, एक जो लग रहा है नेपाल से बॉर्डर लग रहा है, तो नेपाल को आपको पता है कि कितना अच्छा है, नेपाल के साथ तो क्या ही किया जाए, किसी अच्छी कंट्री से इसका बाउंड्री नहीं लग रही है। नदर्न पार्ट देखिए, इसका जो नदर्न पार्ट है वहां पे फ्लड्स आते रहते हैं और जो सदर्न पार्ट्स है वो ड्रॉट रिडन है। तो इस तरह से इसका जो ज्योग्राफिक लोकेशन है वो उतना बेहतर नहीं है, जिसकी वजह से भी BIHAR को प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। फाइन, आप इसे भी मेंशन कर सकते हो कि सर ज्योग्राफिकल डिसएडवांटेज भी BIHAR के पास रहा है। फाइन, उसके बाद देखिए guys, high population growth and low literacy rate. Population growth rate तो जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो तो यहाँ पे बहुत हाई है। मैक्सिमम फर्टिलिटी रेट जो है वो BIHAR की महिलाओं का होता है, आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा थ्री पॉइंट फोर वन, ठीक है, जो सबसे ज्यादा है भारत में। और लोएस्ट है आपका सिक्किम का, जो आपका वन पॉइंट वन सेवन है, that is of Sikkim. प्रजनन दर कहते हैं फर्टिलिटी रेट को। लोएस्ट लिटरेसी रेट है BIHAR में sixty three percent. Low education, देखिए एजुकेशन का स्तर लो होगा तो इसका मींस लो एम्प्लॉयबिलिटी, एम्प्लॉयबिलिटी कम रहेगी, रोजगार लोगों को ज्यादा नहीं मिल पाएगा, लेस वोकेशनल ट्रेनिंग भी है और लेस स्किल बिल्डिंग भी है। फाइन, तो पॉपुलेशन ज्यादा होगी, पॉपुलेशन तो ज्यादा है, पॉपुलेशन तो तेजी से बढ़ रही है, उस पर नियंत्रण नहीं किया जा रहा है, जिसकी वजह से एजुकेशन का स्तर भी अच्छा नहीं है, एजुकेशन लो है और एम्प्लॉयमेंट भी लो है, जिसकी वजह से लोगों को माइग्रेट करना पड़ता है। बट देखिए अपॉर्चुनिटीज हाई हैं, ऐसा नहीं है कि अपॉर्चुनिटी, देखिए कॉजेज क्या है हाई पॉपुलेशन ग्रोथ रेट के, बोर्ड मेंबर्स कभी कभी पूछ लेते हैं, जब आपने जैसे मेंशन किया कि sir high population growth rate है तो वो कहेंगे क्या कॉजेज हैं, तो देखिए low death rate, better hygiene, better medical and health care, ये तो लो डेथ रेट इसकी वजह से हो गया। बट जो बर्थ रेट हाई है वो क्यों है? Lack of family planning, family planning नहीं है, अर्ली मैरिजेस हैं, प्रेफरेंसेस फॉर सन, लड़कों के लिए वहां पे प्रेफरेंस दी जाती है, नीड फॉर फार्म लेबर, इसकी वजह से बर्थ रेट जो है हाई है। तो सबसे पहले तो फैमिली प्लानिंग पे फोकस करना पड़ेगा। BIHAR में देखिए अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं, यहाँ पे यंगेस्ट पॉपुलेशन है, फाइन, जो यूथ है, युवा है वो काफी ज्यादा हैं, जो कि अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट कर सकते हैं अगर गवर्नमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन का सपोर्ट मिले तो। Fine, hard working population resides there.
आपने सारा प्रॉब्लम्स देख लिया, मैंने सिक्स प्रॉब्लम्स को डिटेल में मेंशन किया आपके साथ। Now we come to the solution वाला पार्ट। सोल्यूशन भी पूछा जाएगा तो आपको सोल्यूशन भी मेंशन करना है, that what are the solutions to these problems, in problems को सॉल्व कैसे किया जा सकता है ये भी आपको बताना है, राइट गाइस। तो सबसे पहले जब हमने जो टॉपिक देखा था अनइक्वल लैंड डिस्ट्रीब्यूशन का, तो आप बता सकते हो कि सर एक बार फिर से लैंड सिक्योरिटी को इंक्रीज करने के लिए लैंड डिस्ट्रीब्यूशन किया जा सकता है और अदर major लैंड रिफॉर्म्स लाए जा सकते हैं BIHAR में, जिससे इक्वली लैंड को डिवाइड करके सारे लोगों को दे दिया जाए। इससे लैंड सिक्योरिटी बढ़ेगी, जिससे लोग अपने खेतों में इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। फाइन। उसके अलावा increasing land security would be make, जब लैंड सिक्योरिटी बढ़ेगी तो पीपल ज्यादा इन्वेस्ट कर पाएंगे अपनी जमीनों में। The cost the government can also digitize, देखिए गवर्नमेंट डिजिटाइज कर सकती है ऑल लैंड रिकॉर्ड्स को। लैंड रिकॉर्ड्स जो हैं, किसके पास कितना खेत है, किसके पास बिल्कुल खेत नहीं है, किस किस के पास चार सौ पाँच सौ बीघा खेत है, कट्ठा खेत है, इस तरह से कैलकुलेट करें, उसको डिजिटाइज करें और पता करें। And speed up land cases, और जितने भी लैंड केसेस चल रहे हैं, भूमि से रिलेटेड जितने भी विवाद हैं उनको जल्द से जल्द सुलझाया जाए। फाइन, ये बहुत IMPORTANT है गाइस, क्योंकि देखिए ज्यादातर जो विवाद होते हैं वो BIHAR में भूमि से रिलेटेड ही हैं। ओके, तो इस चीज को आप बता सकते हैं। उसके बाद बता सकते हैं कि sir make state industry friendly, state को इंडस्ट्री फ्रेंडली बनाना होगा, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हाँ को इनवाइट करना होगा by improving investment climate and law and order. Law and order को बेहतर करके, जिसके लिए इम्प्रूवमेंट हो भी रहा है, काफ़ी अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ है। रूट कॉज ऑफ ऑलमोस्ट, देखिए रूरल कॉन्फ्लिक्ट, जितने भी गाइज ग्रामीण इलाकों में जितने भी लगभग जितने भी विवाद होते हैं उनका जो प्रमुख कारण होता है ना, ग्रामीण जो हिंसा है उसका प्रमुख कारण होता है जमीन से जुड़ा हुआ, जमीन से जुड़े ही विवाद ज्यादातर हैं, तो उसको अच्छे से देखने की जरूरत है। ओके, दो हज़ार आठ में एक पैनल भी बनाया गया था, उसमें बताया गया था कि लैंड रिफॉर्म फिर से एक बार करना चाहिए यूपी BIHAR जैसे क्षेत्र में। ओके, और उसके बाद need to enhance literacy rate, literacy rate को बढ़ाने के लिए सरकार को काम करना चाहिए। अवेयरनेस एजुकेशन के लिए लोगों में आ, फैलानी चाहिए कि पढ़ लिख जाएंगे तो अगर वो एजुकेटेड होंगे तो एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ जाएगी। तो इस तरह से आप सोल्यूशंस गिना सकते हो। प्रॉब्लम्स मैंने बता दी है। अब जब भी आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसी सीरीज में आपको गाइस आंसर देना है, कुछ भी उल्टा सीधा आंसर नहीं देना है कि सर ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है, इस तरह से नहीं बताना है। आपका आंसर एकदम सटीक प्रैग्मेटिक होना चाहिए, जिसका अर्थ निकले कि किसकी वजह से बैकवर्ड है। बैकवर्ड है तो कुछ कारण है ना। फ्रेट इक्वलाइजेशन जो पॉलिसी थी मैंने आपको बताया, वो एक प्रमुख कारण थी कि BIHAR के पास मिनरल संसाधन होने के बावजूद वो उसका कभी फायदा ही नहीं उठा पाया। ठीक है, लैंड का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ये सारे कुछ major प्रॉब्लम्स हैं। Thank you so much guys for listening me, watching this video. आपका बहुत बहुत प्रेम पूर्वक धन्यवाद। कोई भी डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर बता सकते हैं। So much, do like share and subscribe.
फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए, लाइक कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को। मैं आपके साथ IMPORTANT टॉपिक्स को डिस्कस करती रहूँ।